पिछले वीडियो में हम लोगों ने अनुपात और समानुपात से संबंधित कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने देखा था। इस, उसमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए थे जिनके विषय में हमने बताया था कि कैसे किसी क्वेश्चंस को 15 से 20 सेकंड में या फिर ऑप्शन के मदद से कैसे बनाया जा सकता है। तो ये चीज़ हम आप आज इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं और कैसे इस क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। वैसे तो स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स ने बना करके भेजा है अपने अपने तरीके से, वो बेसिक कॉन्सेप्ट के जरिए, उसमें ज़्यादा टाइम लग सकता है। इनके जरिए हम देखेंगे कि बी पंद्रह से बीस सेकंड में कोई क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करें, यानी या तो ऑप्शन की मदद से हो या जैसे भी हो। तो हम देखते हैं कैसे करते हैं। क्वेश्चन है ए का थर्टी परसेंट, ए का थर्टी परसेंट का मतलब हुआ, ए का थर्टी परसेंट का मतलब हुआ थर्टी अपॉन हंड्रेड है कि नहीं, थर्टी अपॉन हंड्रेड ए हो गया यानी जीरो, यह कैंसिल हो जाएगा। अब बी का क्या है, बराबर हमें क्या है, यानी थ्री अपॉन टेन ए हो जाएगा। उसके बाद क्या बी का zero point two five percent है, तो बी का जीरो पॉइंट टू फाइव है तो इसको लिख सकते हैं, डेसिमल को हटाएंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा और बी हो जाएगा। उसके बाद सी का क्या है, वन बाय फाइव है, तो सी का वन बाय फाइव तो क्या लिखेंगे, वन बाय फाइव सी लिख देंगे। ट्वेंटी फाइव फोर जा क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ क्या आया, दस आया, यहाँ क्या आया, चार आया, यहाँ क्या आया, यहाँ आ गया आपको फाइव आ गया। अब यहाँ मैचिंग करना है आपको कि किस तरह से दस चार पाँच से रेशियो में मैच कर रहा है। ए में देखिए तो दस का रेशियो में दस है, ठीक है, चार का रेशियो में देखिए चार तिया बारह हो गया, पाँच का रेशियो में पाँच तिया पंद्रह हो गया। तो इतनी बात आप समझ में आ गया। इसमें देखिए बी, ऑप्शन बी में देखिए दस का ये मैच कर रहा है, लेकिन चार से पंद्रह का कभी मैच नहीं होगा, क्योंकि कोई भी रेशियो ऐसा नहीं होगा जिससे तोड़ेंगे तो पंद्रह में आ जाएगा चार का, है ना। तो इस तरह से चार के कोई टेबल में चार का कोई मल्टीपल होता ही नहीं है। अगर इसमें देखें, सी में देखें तो दस का बारह होता है तो बिल्कुल नहीं मैच करेगा। डी में देखें तो दस का पंद्रह होता है और चार का बारह हो जाता है, पाँच का दस हो जाता है, लेकिन सी वाला मैच नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब ये निकला कि इसका डायरेक्ट तरीका अगर हम देखें तो इस तरह से मैच कर लेंगे ऑप्शन के जरिए और आसानी से हम इसको बना सकते हैं। मतलब कि इसका कॉन्सेप्ट भी हम आपको बता रहे हैं कि इनका कॉन्सेप्ट भी है और कॉन्सेप्ट के तरीके से बनाएंगे तो मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट, जितने भी क्वेश्चंस दिए गए सारे के कॉन्सेप्ट हम आपको दिखा रहे हैं। ये इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट है। जैसे रहेगा ए का थर्टी परसेंट है, क्या दिया है, ए का थर्टी परसेंट दिया है, बी का zero point two five percent है और सी का वन बाय फाइव है, तो क्या हो जाएगा, तो ए का थर्टी परसेंट का मतलब है थ्री अपॉन टेन हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, फोर जा क्या होगा, हंड्रेड हो जाएगा और सी का वन बाय फाइव है। और सबसे पहले क्या करेंगे, टेन और फोर और फाइव का एलसीएम लेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, इस टेन से इसमें डिवाइड करेंगे तो टेन टू जा ट्वेंटी, टू को क्या करेंगे ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे, टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, सिक्स ए हो गया। फोर, यहाँ फोर आया, फोर से ट्वेंटी में डिवाइड कीजिए, फोर फाइव जा ट्वेंटी हो जाएगा, फाइव वन जा क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव बी हो गया। फाइव से इसमें डिवाइड कीजिए, फाइव फोर जा ट्वेंटी हो जाएगा और फाइव फोर जा ट्वेंटी हुआ तो फोर वन जा फोर सी हो जाएगा।
यानी क्या होगा, सिक्स ए फाइव बी और फोर सी हो जाएगा। जब इस तरह से हो जाएगा six A five B four C है, इस तरह से अगर आ जाए तो फिर इसको जो है रेशियो में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, तो रेशियो में कन्वर्ट करने के लिए हमको इनका एलसीएम लेना होगा। एलसीएम सिक्सटी हो जाएगा, सिक्स फाइव फोर का एलसीएम, तो सिक्स से इसमें डिवाइड करिए सिक्सटी में तो क्या होगा, टेन हो जाएगा। फाइव का इसे डिवाइड करिए इसमें तो ट्वेल्व हो जाएगा, और फोर से डिवाइड करिए तो कितना हो जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा। तो इस यह इसका कॉन्सेप्ट है, इस तरह से हम इसको बना सकते हैं। लेकिन हम आपको क्या बता रहे थे कि इसको अगर हमको ऑप्शन के हिसाब से बनाना हो तो ऑप्शन के हिसाब से बनाने के लिए अधिकांश केस में जब इस हम आपको जो ऑप्शन के हिसाब से बना रहे हैं एटी परसेंट केस में जो वो तरीका बताएँ वो एकदम बिल्कुल फास्ट में बनेगा और आसान तरीके से बन जाएगा, और एटी परसेंट केस में वह सही ही होगा, ठीक है। इसलिए कोई भी आपको प्रॉब्लम करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वहाँ समय कम रहता है, इसलिए समय को इम्पोर्टेंस देना होता है। नंबर का दूसरे नंबर का जो क्वेश्चन है दिया गया है वो क्या है, यदि three A plus B five B ratio three A minus five B equal to five upon one हो तो ए रेशियो बी फाइंड करिए, यही क्वेश्चन है। अब ए बी का फाइंड करना है तो सबसे पहले ए रेशियो बी फाइंड करना है ना, तो सबसे पहले क्या करेंगे, चेक कर लेंगे, ऑप्शन से ही चेक करेंगे। तो ए के लिए हम मान लेते हैं टू है, बी के लिए मान लेते हैं एक है, तो चेक करते हैं। यहाँ ए के जगह पर रख देंगे तो थ्री टू जा क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और फाइव बी के जगह पर वन रख देंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव हो जाएगा। तो यहाँ सिक्स और फाइव क्या हुआ, इलेवन हो गया, ठीक है। और यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा और फाइव वन जा फाइव होगा, सिक्स में से फाइव गया तो वन हो जाएगा। तो फाइव रेशियो वन नहीं ना हो रहा है इसके जरिए, तो ए हम क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। उसके बाद हम फाइव रेशियो थ्री से चेक करेंगे, फाइव थ्री जा क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, फाइव थ्री जा क्या होगा, यहाँ फाइव अगर ए के जगह पर लेंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा, और थ्री फाइव जा कितना हो, फिफ्टीन, फिफ्टीन फिफ्टीन कितना होगा, थर्टी हो गया। और यहाँ देखिए इसमें रखते हैं फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा, और फाइव फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से फिफ्टीन गया तो कितना हो गया, जीरो हो जाएगा। तो हम यहाँ हो गया थर्टी और यहाँ जीरो हो गया। कभी फाइव रेशियो वन आएगा, नहीं आएगा। चलिए इसको भी हटा देंगे। उसके बाद थ्री रेशियो टू है तो थ्री को इस थ्री को ए के जगह पर रखिए तो क्या हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, और टू को इसको रखिए तो फाइव टू जा टेन हो जाएगा, तो टेन हो जाएगा और नाइन हो जाएगा तो नाइनटीन हो जाएगा, और नाइनटीन का कभी भी नहीं आ सकता है रेशियो में, फाइव के रेशियो में, तो इसीलिए वो रॉन्ग हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखते हैं ए, उसके बाद फाइव रेशियो टू है तो फाइव से चेक करते हैं, फाइव थ्री जा क्या हो गया, फिफ्टीन हो गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, दो रखिए कि क्या इसके जगह पर रखिए, बी के जगह पर दो रख दीजिए तो फाइव टू जा टेन हो गया, तो फिफ्टीन और ट्वेंटी, फिफ्टीन और टेन कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया कि नहीं, ये इससे मैच कर रहा है, देखते हैं ना, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। इसका मतलब यहाँ जो हैगा यहाँ फाइव होगा, तो देख चेक करते हैं कैसे फाइव होगा, यहाँ थ्री दो रखिए, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, अगर हम टू रखते हैं सिक्स हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, और यहाँ आपको क्या है, थ्री टू जा सिक्स हो जा, सॉरी थ्री टू जा सिक्स नहीं होगा, यहाँ रेस फाइव है ना, तो फाइव थ्री जा कितना होगा, फिफ्टीन हो जाएगा, और टू फाइव टू जा कितना होगा, टेन हो जाएगा। तो फिफ्टीन में से टेन जाएगा तो कितना हो गया, तो फाइव हो जाएगा। इसका मतलब ये निकला इधर फाइव हो जाएगा, इधर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। फाइव इसको काट दीजिए, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव रेशियो वन हो गया कि नहीं। तो इस तरह से ए रेशियो बी फाइंड हो गया। आप ऑप्शन के जरिए फास्ट में भी निकाल सकते हैं, इतना तो हम करके दिखाएं एक एक करके, लेकिन आप यहाँ ये देखिए कि फाइव रेशियो वन है दिया हुआ, अगर यहाँ फाइव रेशियो वन है तो इसका वन का मल्टीपल कितना, वन फाइव जा फाइव में होता है ना, इसका और इसका रेशियो ऐसा, इसका जो भी डिजिट आएगा या नंबर आएगा तो इनका मल्टीपल कर देंगे फाइव में, समझिए इसके बराबर होगा, तो इसका हमेशा इसका मल्टीपल होगा। तो ऑप्शन से भी इस तरह से चेक करके इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता है। लेकिन यदि कॉन्सेप्ट की बात करें तो कॉन्सेप्ट इसका क्या होगा, कॉन्सेप्ट की बात करें तो कॉन्सेप्ट यहाँ दिया गया है, क्या हो जाएगा, three A plus five B upon three A minus five B. क्या होगा, यहाँ ऐसे था आपको दिया हुआ three A plus five B है, रेशियो में दिया हुआ है three A minus five B दिया हुआ, इस तरह से दिया हुआ है, तो इसको रेशियो में रहता है तो इसको अपॉन में लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, अपॉन में लिख दिए, यानी बटा में लिख दिया three A plus five B upon क्या हो जाएगा, three A minus five B हो जाएगा, बराबर क्या है, फाइव रेशियो वन था ना, तो इसको फाइव रेशियो वन को फाइव अपॉन वन लिख सकते हैं। इस तरह से क्या करेंगे, इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके ए और बी का वैल्यू फाइंड हो जाएगा, ए बी का वैल्यू निकल जाएगा, तो समझिए ए रेशियो बी फाइंड हो गया। तो इस तरह से हम कॉन्सेप्ट के आधार पर बना सकते हैं। अगर किसी को इस पर इस तरह से भी दिक्कत हो बनाने में, इस प्रकार से कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग दिक्कत हो, तो आप मुझे डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर और कॉन्टैक्ट नंबर दिया रहता है, आप डायरेक्ट मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगता है तो ये वीडियो अच्छा लगता है तो अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें और लाइक करें। अब मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि जैसे ये देखिए, इसमें जितने भी उधर क्वेश्चंस दिए गए हैं, सारे सत्रह तक क्वेश्चंस दिए गए हैं, सारे सत्रह नंबर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसका डायरेक्ट बन जाएगा वो वहीं बता दिए हैं, और जिसका जो नहीं बन पाएगा, जिसका कॉन्सेप्ट चाहिए उसमें सारे का कॉन्सेप्ट यहाँ दिया गया, चार पाँच छः आठ है नौ है, और उसके बाद जो है दस का भी है, ग्यारह का, बारह का, सोलह का, ये सारा कॉन्सेप्ट है दिया गया। आपको अगर दिक्कत हो तो इस कॉन्सेप्ट का सहयोग कर ले करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, सोलह का है। चलिए तो हम लोग चलते हैं क्वेश्चंस पर, कैसे उसको फास्ट में बनाया जाए, कम समय में बनाया जाए। तीसरा क्वेश्चन में दिया गया है, यदि A plus B ratio B plus C ratio C plus A equal to six seven eight है, तो क्या करते हैं, A plus B plus C equal to find करना है। यहाँ देख रहे हैं क्वेश्चंस में आपको कुछ ना कुछ ऑप्शन इस तरह से दिया गया है जिससे आप इसको अपना आधार बना सकते हैं। A plus B plus C करना है, इसका मतलब इन सभी को जोड़ना है, इनको जोड़ करके कितना करना है, तो इन सभी को जोड़ेंगे तो इसका रेशियो को भी जोड़ेंगे, तो तेजी से जोड़ दीजिए, क्या हो जाएगा, ये तीनों को अगर जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा, टू बी हो जाएगा, टू सी हो जाएगा। दो ए है ना, दो ए है, दो ए है, दो बी है, दो सी है, तो two A plus two B plus two C हो जाएगा। तो इसको लिखेंगे टू A plus B plus C है, A plus B plus C का क्या हो जाएगा, two into A plus B plus C लिखिएगा ना इसके बदले, तो A plus B plus C बराबर कितना दिया है, चौदह दिया है, तो दो गुना चौदह हो जाएगा, ठीक है। इक्वल टू में देख लीजिए छः सात आठ दिया है, तो छः सात सात छः तेरह आठ कितना होता है, इक्कीस हो जाता है ना, तो इसको एक्स दे दीजिएगा, इधर इक्कीस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए सात दूना चौदह हो जाएगा, सात तिया इक्कीस हो जाएगा, हो जाएगा कि दो दूना चार, चार हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा आपको चार आ, तीन हो जाएगा। यहाँ जो है आपको तीन एक्स बराबर क्या होगा, चार हो जाएगा, तो एक्स बराबर कितना हो गया, चार बटा तीन हो जाएगा, तो चार बटा तीन हो गया ना एक्स बराबर। तो एक्स का वैल्यू आपको क्या करना है, A plus B plus C दिया है, A plus B plus C दिया है, आपको निकालना क्या है, केवल सी ना निकालना है क्वेश्चन में आपको सी निकालने के लिए, तो सी निकालने के लिए ए प्लस बी को घटा देंगे, तो ए प्लस बी का वैल्यू कितना दिया गया, आप देखिए ए प्लस बी का वैल्यू दिया गया है सिक्स, ए प्लस बी का वैल्यू सिक्स दिया, सिक्स एक्स है, तो एक्स की वैल्यू कितना आया था, सिक्स मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू आया था तुमको, आपको कितना आया था, तो आपको एक्स की वैल्यू आया था चार बटा तीन, तीन बटा चार आया था नहीं, तो क्या हो जाएगा, सॉरी तीन बटा चार नहीं, चार बटा तीन आया था, सिक्स एक्स है ना, तो इसका एक्स का मल्टीप्लाई कर देंगे चार बटा तीन कर, तीन दूना छः हो जाएगा, तो चार दूना कितना हो गया, आठ आ गया ना, तो आठ आ गया कितना, किसका वैल्यू आ गया, ए प्लस बी की वैल्यू आपको आठ आ जाता है। तो जैसे ही आठ आ गया तो क्या करिएगा, A plus B plus C में से घटा दीजिए, A plus B plus C में से किसको घटा दीजिए, ए प्लस बी को। ए प्लस बी का रेशियो कितना था, सिक्स एक्स था ना, तो सिक्स एक्स का वैल्यू कितना आया, आठ आया। टोटल कितना था, टोटल था चौदह, और ए प्लस बी का कितना आया, चौदह में से कितना घटा दीजिए, आठ घटा दीजिए, इतना घटा दीजिए, पूरा है चौदह और उसमें से कितना घटा दीजिए, आठ घटा दीजिए, कितना बचेगा, छः बचेगा। इसका आंसर हो जाएगा, इसका छः आंसर हो जाएगा, इसका मतलब ऑप्शन ए हो गया। यानी इस तरह से फास्ट में हम आपको बना सकते हैं, इसको बना सकते हैं, इतने बड़े क्वेश्चंस को भी हम इजी वे के इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन अगर देखें तो अगला क्वेश्चन में क्या है, यदि ए रेशियो बी दिया है, ए वन रेशियो टू है और रेशियो थ्री अपॉन टी है, टू एट है, और बी रेशियो सी बराबर वन अपॉन थ्री है और रेशियो फाइव अपॉन नाइन है, तथा सी रेशियो डी क्या है, फाइव अपॉन सिक्स है और रेशियो में थ्री अपॉन फोर है, तो कहता है A ratio B ratio C ratio D find करना। तो इजी क्वेश्चन है, देखिए कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले अगर आपको ये पता है ए रेशियो बी है तो हम इसको ए अपॉन बी लिख सकते हैं, ऐसा आपको ऑलरेडी पता है। तब करते हैं क्या, तो ए रेशियो बी अगर दिया है तो इसका मतलब समझिए इधर वन बाय टू है, मल्टीप्लाई कर दीजिए तेजी से आठ बटा तीन हो जाएगा, तो दो चौकी आठ हो जाएगा, यानी चार बटा तीन हो गया, यानी चार रेशियो, इसको ए रेशियो बी बराबर क्या करेंगे, चार रेशियो तीन हो गया, ठीक है। अब बी रेशियो सी है, उसी तरह इसको एक बटा तीन है, गुना क्या है, पाँच बटा नौ है, तो इसको नौ बटा पाँच कर देंगे, तीन तिया नौ हो जाएगा, यानी तीन बटा पाँच हो जाएगा, यानी थ्री रेशियो फाइव हो जाएगा।
तो इधर हो गया थ्री रेशियो फाइव हो गया, इधर जो है पाँच बटा छः है और उसको उल्टा देंगे, क्या हो जाएगा? तो चार बटा तीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चार बटा तीन हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा? पाँच बटा छः गुना चार बटा तीन हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा आपको? दो दूना दो दूना चार होगा, दो तिया छः हो जाएगा, तो पाँच दूना दस रेशियो तीन हो जाएगा। इधर आपको क्या हो गया? दस रेशियो तीन आ गया। तो अब क्या करेंगे देख, तो पहले वाला का रेशियो कितना हो गया? चार रेशियो थ्री हो गया। कितना हो गया? चार रेशियो थ्री हो गया। दूसरा रेशियो कितना हो गया? थ्री रेशियो फाइव हो गया। और सी डी का रेशियो कितना हो गया? तो सी डी का रेशियो आपको हो गया दस रेशियो थ्री हो गया। जैसे ही यह रेशियो फाइंड कर लेते हैं आप, तो क्या करेंगे? ये हो गया ए बी, ये हो गया ए बी हो गया, ये बी सी हो गया, और ये क्या हो गया? सी डी हो गया। और जैसे ही A B B C C D आपको फाइंड हो गया, A B B C C D, तो आपको किसका पहले निकालना, ए बी सी डी का निकालना रेशियो। तो ए क्या, ए पहले ए का निकालना है ना, तो ए इसमें क्या है? चार है, इसका शुरू वाला क्या है? सबका शुरू वाला ले लीजिए, ए का रेशियो हो जाएगा चार, इसमें तीन है, इसमें क्या है आपको जो है दस है, इसमें दस है, तो चार और तीन, चार तिया बारह, दहाई क्या हो जाएगा? एक सौ बीस हो जाएगा। उसके बाद अगर बी का निकालना है तो इसमें बी क्या है? तीन है, इसमें बी क्या है? तीन है, तो तीन तिया नौ हो जाएगा, इसका शुरू वाला ले लीजिए तो नौ दहाई कितना होगा? नब्बे हो जाएगा। उसके बाद सी का निकालना है तो इसमें सी तो है नहीं पहला वाला में, तो बी ए का ले लेंगे, ठीक है, बी का ले लिए, इसमें सी वाला, सी तो है यानी पाँच है, तो तीन पचे कितना होगा? पंद्रह हो जाएगा, और इसमें तो भी सी है तो पंद्रह दहाई कितना होगा? एक सौ पचास हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद डी का निकालना है तो डी का कैसे निकालेंगे? तो इसमें तो ए बी वाला में तो डी नहीं है, तो लास्ट वाला ले लेंगे, तीन है, डी के इसमें भी बी सी में भी, भी डी नहीं है तो लास्ट वाला ले लेंगे, तो तीन तिया तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, इसमें लास्ट वाला कितना है? तीन है, तो पंद्रह तिया कितना हो जाएगा? पैंतालीस हो जाएगा। कितना हो गया? एक सौ बीस हो गया, नब्बे हो गया, उसके बाद 150 हो गया और 45 हो गया। तो सबसे पहले क्या करेंगे? जीरो, यहाँ जो देखिए सब में 15 से भाग लग जाता है, पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, पंद्रह छह के नब्बे, पंद्रह से दस, पंद्रह दहा एक सौ पचास और पंद्रह तिया पैंतालीस, आठ छः दस तीन हो गया। देखिए किसमें है, आठ छः आठ छः दस नौ हो गया, तो आठ छः दस नौ ए ऑप्शन में आसानी से बन गया। नहीं तो आपको क्या लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और उसमें जो है आप इसको स्पीड में बना सकते हैं, इसको प्रोसेस यही रहेगा। चूंकि हम समझा रहे हैं इसलिए थोड़ा सा टाइम वेस्ट लग रहा है, लेकिन आप जब बनाने लगिएगा तो इसको इसी चीज़ को जो है ना स्पीड में करिएगा तो थोड़ा स्लो में जल्दी में बन जाएगा। पांचवें नंबर के क्वेश्चंस में क्या दिया गया, x plus y ratio x minus y equal to four ratio one है, तो x square plus y square ratio x square minus y square का आपको फाइंड करना है। तो आपके लास्ट में देखिए तो यहाँ क्या दिया, x square minus y square दिया। क्या इसको x plus y into x minus y लिख सकते हैं कि नहीं? लिख सकते हैं। तो x प्लस वाई बराबर आपको कितना दिया, यहाँ देखिए x प्लस वाई बराबर फोर दिया, x माइनस वाई बराबर कितना दिया, वन दिया। तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर मल्टीप्लाई वन कितना हुआ, फोर वन जा फोर हुआ। तो आप यहाँ फोर वन जा जो फोर आया किसके लिए आया, इसके लिए आया।
तो इन दोनों का रेशियो ही नहीं निकालना था। तो मान लेते हैं कि इन दोनों पहले वाला का रेशियो चाहे पच्चीस होगा, सोलह होगा या आठ होगा या सत्रह होगा, ये तो पता नहीं है, लेकिन इतना तो पता चल गया कि अगले वाला का जो रेशियो होगा वो चार के ही मल्टीपल में होगा कुछ भी। तो चार के मल्टीपल में ना नौ आता है, ना एक आता है, ना सत्रह आता है, तो फिर आता क्या आठ है, इसीलिए क्या होगा इसका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको जब सॉल्व करिएगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा और इसमें परेशानी होगी, इसलिए हम आपको यह तरीका आपको बता दिए, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्या दिया गया, फोर एक्स स्क्वायर कॉन्सेप्ट आपको पीछे में दिया गया, आप आसानी से वहां से देखकर बना सकते हैं। यहाँ क्या है, four x square minus three y square, यहाँ प्लस इंटू रेशियो में दिया है two x square plus five square बराबर बारह और रेशियो नौ है, तो एक्स रेशियो वाई का, एक्स रेशियो वाई का फाइंड करना है। बहुत सिंपल तरीका है, इसको अगर हम ओरिजिनल कॉन्सेप्ट के हिसाब से सॉल्व करें तो ज़्यादा टाइम लगेगा, अगर हम ट्रिक के हिसाब से सॉल्व करें तो कैसे बनेगा इसको। देखिए पहला ऑप्शन में टू रेशियो थ्री दिया, बी में ये दिया, सी में ये दिया, डी में ये दिया। अब वैल्यू पुट करना शुरू करते हैं। वैल्यू पुट करना क्या करेंगे, पहले टू से वैल्यू पुट करेंगे, टू थ्री को रखेंगे, एक्स के जगह पर टू ले लेंगे और वाई के जगह पर थ्री लेकर के देखेंगे क्या हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा, चार चौके सोलह हो जाएगा, सोलह हो गया तीन, वहाँ तीन लीजिए, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तो सोलह में से सत्ताईस गया तो कितना हुआ, नौ हो गया। यहाँ देखिए तो क्या हो जाएगा, तो नौ अगर हो जाता है तो आप बताइए यहाँ जो नौ हुआ क्या यहाँ बारह मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है, इसको छोड़ दीजिए। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ क्या है, चार एक लीजिए, एक के स्क्वायर एक ही होता है, चार का स्क्वायर कितना होता है, चार हो जाता है, और यहाँ दो है तो तीन, तीन तिया नौ, दो दूना चार हो जाएगा, चार तिया बारह, इसको माइनस करेंगे तो माइनस में आ जाएगा, तो इसलिए ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि माइनस में आ जाएगा, माइनस में तो है नहीं ना। यहाँ जो है इसका रेशियो जो है कितना आना चाहिए, बारह के मल्टीपल या बारह आना चाहिए कम से कम, ठीक है। तो ये तो आ नहीं रहा है, बारह या बारह का मल्टीपल आना चाहिए, जैसे बारह बारह चौबीस, बारह तेरह छत्तीस ये आना चाहिए, लेकिन अभी तक तो दोनों ऑप्शन से नहीं आ रहा था। अभी क्या रखेंगे, तीन रखते हैं, क्या रखेंगे, तीन तिया नौ हो जाएगा, नौ चौके छत्तीस हो जाएगा। फिर क्या रखेंगे, दो रखिए इसके लिए, वाई के जगह पर दो रखिए तो क्या होगा, दो दूना चार तिया बारह, तो छत्तीस में से बारह चला जाएगा कितना होगा, चौबीस हो गया। देखिए चौबीस तो बारह का मल्टीपल है कि नहीं, वो आ जाता है। चलिए ये आ गया तो समझिए इसका भी आ जाएगा, क्योंकि अभी दो रख करके देखिए तो क्या होता है, दो दूना चार, चार चौके सोलह हो जाएगा, और एक रखिए तो कितना हो जाएगा, एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, तीन का तीन हो जाएगा, सोलह में से तीन गया तो कितना हो गया, तेरह हो जाएगा। तो बिल्कुल ये नहीं होने वाला, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, थ्री रेशियो टू। इतना बनाने की कोई जरूरत नहीं, ये ऑप्शन से चेक कर लीजिए फास्ट में। और इसमें क्या कि इतना का रेशियो अगर बारह है तो इसका मतलब जो भी इसका सॉल्व करने के बाद होगा, अगर एक्स वाई का वैल्यू थ्री रेशियो टू या एक जो भी ऑप्शन से अकॉर्डिंग रखेंगे तो ये बारह के या मल्टीपल में होगा या बारह होगा, इतना आप ध्यान रखिएगा, तब जल्दी इस आसानी से बन सकता है इसको। अगला क्वेश्चन अगर देखें तो क्या है, x ratio y three ratio five दे दिया है और कहता है इसका वैल्यू फाइंड करने के लिए, तो कैसे निकालेंगे, एक्स रेशियो वाई दिया हुआ है नहीं, इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू थ्री ले लिए, वाई का वैल्यू फाइव ले लेते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू निकालिए, दस या तीस हो जाएगा और तीन है ना, वाई के जगह पर पाँच ले लीजिए, तीन पाँच पंद्रह हो गया, तीस पंद्रह कितना होता है, तीस पंद्रह हो जाता है आपको पैंतालीस हो जाता है। तो पैंतालीस अगर हो जाता है तो एक, एक चीज़ देख लीजिए, ये दोनों तो नौ का मल्टीपल पाँच का मल्टीपल हो सकता है, नौ का मल्टीपल ये ये बोला तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि चार है, चार का मल्टीपल पैंतालीस होगा नहीं। अब चलते इन तीनों में कौन होगा, तो आगे वाला करना ही पड़ेगा। चलिए क्या है, तो आगे वाला में भी तीन और पाँच लग करके देखेंगे तो तीन से क्या हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, पाँच से इसको करेंगे पाँच पाँच दूना दस हो जाएगा, तो पंद्रह दस कितना होगा, पच्चीस हो जाएगा। तो एक था पैंतालीस, एगो हो गया पच्चीस हो गया, ठीक है। तो पाँच से काटिए, पाँच नवा पैंतालीस, पच्चीस पच्चीस, नौ रेशियो फाइव हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। इसमें कोई डाउट नहीं, डायरेक्ट इसका वैल्यू पुट रखिए, आंसर हो जाएगा। यहाँ क्या है, फाइव थर्टीन है और ट्वेंटी टू है तथा फोर्टी सेवन में से प्रत्येक में क्या जोड़े कि प्राप्त संख्याएं समानुपाती होगा। तो समानुपाती का मतलब होता है क्या, दो रेशियो का इक्वल होना, जैसे ए रेशियो बी है बराबर सी रेशियो डी है, ये दोनों का इक्वल होना क्या कहलाता है, समानुपाती कहलाता है, ठीक है। तो समानुपाती होने के लिए दो रेशियो का इक्वल होना होता है। तो सबसे पहला क्या करेंगे, फाइव थ्री और बाईस सैंतालीस को करेंगे। तो ये कॉन्सेप्ट के हिसाब से आपको नहीं जाना, क्या जोड़ेंगे ना तो इक्वल हो जाएगा। तो चलिए तो जोड़ करके देखते हैं, पाँच में दो जोड़िए तो कितना होगा, सात हो जाएगा, तेरह में दो जोड़िए तो पंद्रह हो जाएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, सात हो गया, रेशियो पंद्रह हो गया, बराबर कर दीजिए। अभी देखिए फिर इसमें जोड़िए, बाईस में जोड़ जोड़िए तो बाईस चार कितना होगा, छब्बीस हो जाएगा, और सैंतालीस चार क्या होगा, इक्यावन होगा। तो सात और पंद्रह और बाईस इक्यावन में कोई रेशियो नहीं मैचिंग कर रहा है, दोनों इक्वल नहीं ना हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो हटाइए इसको। उसके बाद चार रखिए, पाँच चार नौ हो गया, तेरह चार सत्रह हो गया, नौ सत्रह हो गया, यहाँ क्या हो गया, पाँच चार नौ, नौ रेशियो सत्रह हो गया। जबकि हम बाईस में अगर जोड़ते हैं, बाईस में जोड़ते हैं तो क्या हो जाता है, बाईस में अगर आप जोड़ रहे हैं तो बाईस चार छब्बीस हो जाता है, और नौ और छब्बीस का कोई कॉम्बिनेशन नहीं है, इसलिए यह भी नहीं होगा। तीन रख करके देखते हैं, पाँच तीन आठ हो जाता है, ठीक है। और बाईस में देखिए आठ हो जाता है और तेरह तीन कितना होता है, सोलह हो जाता है, ठीक है, तेरह तीन सोलह हो जाता है। उसके बाद क्या है, बाईस में तीन जोड़ दीजिए तो बाईस तीन क्या हो जाएगा, पहले तो आठ रेशियो सोलह हो गया आपको, बाईस तीन क्या हो गया, पच्चीस हो गया, सैंतालीस तीन कितना हो गया, पचास हो गया। तो अब बराबर में है आठ का आठ, आठ दूना सोलह, वन रेशियो टू हुआ, पच्चीस का पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, वन रेशियो टू हो गया। तो देखिए चेक करके भी हम आसान से इक्वल हो गया कि नहीं, तो ये दो रेशियो इक्वल हो गया, इसका मतलब समानुपाती है। इसके लिए आंसर कौन सा फिट कर किया, सी किया, आसानी से बन, बन सकता है ये। तो ये जो है ये ट्रिकी मेथड है, इसके वैसे अकॉर्डिंग टू अगर हम बनाया जाए कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, इसलिए मैंने आपको कहा कि ये पंद्रह से बीस सेकंड में ये सारे क्वेश्चंस को बना सकता है, किसी भी क्वेश्चंस को पंद्रह से बीस सेकंड का यूज करके बना सकते हैं हम लोग। नौ नंबर के क्वेश्चंस में क्या दिया गया, दो संख्याएँ सात रेशियो ग्यारह के अनुपात में है, इनमें से प्रत्येक में सात जोड़ने पर इनका अनुपात दो रेशियो तीन हो जाता है। यानी सात जोड़ने, प्रत्येक पर सात जोड़ते हैं तो क्या अनुपात हो जाता है, दो रेशियो तीन हो जाता है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से बना सकते हैं। पहला तरीका तो ये है, डायरेक्ट आप बना सकते हैं, इसमें कोई टाइम वेस्ट नहीं होगा। सबसे पहले देखिए, सबसे छोटी संख्या पूछा गया। क्या पूछा गया? सबसे छोटी संख्या। तो बताइए तो इनका सबसे छोटी संख्या क्या होगा? ये बड़ी संख्या होगा, ये छोटी संख्या होगा। अब इनमें क्या सात जोड़ने पर आपका अनुपात ना ये हो जाता है, दो अनुपात तीन हो जाता है। तो जब सात जोड़ने पर दो अनुपात तीन हो जाता है तो ये सात में क्या मल्टीप्लाई करेंगे? अच्छा, सात का मल्टीपल ही होगा, जो भी कुछ होगा इसके अंदर मल्टीपल ही होगा। तो सात का मल्टीपल ना ये है ना ये है, सात का ये मल्टीपल है, ये है और ये आ, क्या कहते हैं नहीं है, आ, ये नहीं है। तो इसी दोनों ऑप्शन में से कोई एक होने का चांस है। तो अब है कि इन दोनों में से होगा कौन, तो इन दोनों में से होगा कौन, तो मैं आपको बता दूं, तो ये इसमें छोटी संख्या है दोनों में, तो इसके लिए इस ये होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम आपको दिखाते हैं ओरिजिनल वे का अगर हम बात करें तो इस तरह से हम वहाँ ऑप्शन के हिसाब से बना सकते हैं, लेकिन ओरिजिनल वे की बात करें तो रेशियो को इक्वल कर लेंगे। जैसे सात रेशियो ग्यारह है और दो रेशियो तीन है, हैं, रेशियो को इक्वल करेंगे तो कितना अंतर है, एक का अंतर है, इसमें कितना का है, चार का अंतर है। तो इसमें क्या कर देंगे, चलिए यह एक हो गया, यह दो हो गया, इसमें इससे चार से गुना कर दीजिए, इसमें किससे गुना कर दीजिए, एक से गुना कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, सात रेशियो ग्यारह ही रहेगा ऊपर में, नीचा में क्या हो जाएगा, चार दूना आठ और चार तिया बारह हो जाएगा। तो ऊपर में सात रेशियो ग्यारह ही रहेगा, नीचे में क्या होगा, आठ हो जाएगा और बारह हो जाएगा। तो अब क्या है, एक दोनों में अंतर कितना का हो, एक, तो एक रेशियो अगर सात है, एक रेशियो कितना निकला, सात जोड़ने पर, तो एक रेशियो समझिए सात है, एक रेशियो कितना है, सात है, तो सात रेशियो कितना हो जाएगा, छोटी संख्या यही ना, उनचास हो जाएगा। इसलिए आंसर क्या होगा, उनचास होगा। इस तरह से रेशियो को इक्वल करके भी आप आंसर बना सकते हैं। तो एक रेशियो सात है, सात रेशियो उनचास हुआ तो ग्यारह रेशियो सतहत्तर होगा, यानी एक उनचास हो जाएगा, एक कितना होगा, सतहत्तर होगा, काट दीजिए सात सत उनचास, सात से ग्यारह हो जाएगा, सात रेशियो ग्यारह हो गया। लेकिन अब अगर हम कहते हैं कि क्या हो गया, एक रेशियो सात हुआ तो अगर दो का बात करें तो दो सत्तर चौदह हो जाएगा, इसमें सात या इक्कीस हो जाएगा। अब क्या होगा, इसको तोड़िए, सात से सात दूना चौदह, सात इक्कीस, रेशियो में दो रेशियो थ्री भी हो जाता है, यानी सात जोड़ने पर, यानी एक रेशियो क्या है, सात है। तो इस हिसाब से भी रेशियो को इक्वल करके भी बना सकते हैं इसको, या नहीं तो डायरेक्ट भी ऑप्शन के थ्रू इसको देख सकते हैं कि कौन इसका मल्टीपल है, उसके अकॉर्डिंग चलना, ये नहीं है, ये नहीं है, तो उनचास और सतहत्तर में से ही होना है एक कोई ऑप्शन, तो उनचास सबसे छोटी संख्या है, सात का मल्टीपल भी है, इसलिए हमने उसको रख दिया। याद रखिएगा जब भी ऑप्शन दिया जाता है तो दो ऑप्शन जो पॉसिबल टर्म्स होते हैं, पॉसिबल जो ऑप्शन हो सकते हैं वो भी दिए जाते हैं, इसलिए कंफ्यूज हो जाएगा, इसलिए आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, क्योंकि छोटी संख्या पूछा है तो छोटी संख्या लेनी है। तो दोनों तरीके से आप सोच करके बना सकते हैं। ये जितने भी आपको ये ऑप्शन के थ्रू बताया जाता है तो ये समझिए आपको 80% केस में जो है आपको सही ही रहेगा हमेशा।
अगला क्वेश्चन है थ्री रेशियो फाइव, या देखिए थ्री रेशियो फाइव है, तो थ्री रेशियो फाइव के प्रत्येक पद में छोटी से छोटी संख्या कौन सी संख्या जोड़े कि नई संख्या इतना हो जाए, ठीक है। तो रेशियो से भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी कर सकते हैं। कौन सी संख्या जोड़े, तो तेरह अगर जोड़ते हैं तो तेरह जोड़िए तो तेरह तीन सोलह, तेरह पाँच अठारह, सोलह अठारह हो जाता है, तो सोलह अठारह हो जाता है तो रेशियो आता है सोलह का कोई भी संख्या इसको काटेंगे, अगर क्या काटेंगे, चार से काटेंगे, चार चौके सोलह हो जाएगा, ये चार से कटेगा नहीं, दो अट्ठा सोलह, दोनों में अठारह, आठ रेशियो नौ हो जाता है, है दिया है थ्री रेशियो फोर दिया है तो नहीं ना हुआ, तेरह जोड़ने पर नहीं हुआ, सात जोड़ करके देखिए सात तीन दस हो जाएगा, सात अब सात पाँच बारह दस रेशियो पंद्रह बारह बारह हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा तो पाँच, ये चार से नहीं, दो पंचा दस और दो छः के बारह, पाँच रेशियो छः हो जाता है अगर जोड़ते हैं तो, नहीं तीन रेशियो चार नहीं होता, बारह देखो जोड़ करके देखिए बारह तीन कितना हो गया पंद्रह हो गया, बारह पाँच सत्रह हो जाएगा, ये भी नहीं हो जाएगा तो फिर छः जोड़ करके देखते हैं, छः तीन नौ हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह हो जाएगा, क्या हो जाएगा छः पाँच ग्यारह हो जाएगा, तो तेरह तीन सोलह, तेरह तीन, एक मिनट रुक जाइए, इसमें ऑप्शन ही रॉन्ग दिया गया है इसलिए आपको मैच नहीं कर रहा था। ये ऑप्शन जो है तेरह नहीं होगा, यहाँ तीन होगा, ठीक है। इसे दे, अब देखिए तीन, तीन में तीन जोड़ के देखिए छः हो जाएगा, तीन में पाँच जोड़िए तो कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा, तो छः रेशियो आठ हो गया। तो अब इसको काटिए, दो तिया छः हो जाएगा, दो चौके आठ हो जाएगा, देखिए थ्री रेशियो फोर हो जाएगा कि नहीं। कहा ही आ रहा था कि इन तीन में तीन दस, तीन रेशियो फाइव के प्रत्येक पद में छोटी से छोटी कौन सी संख्या जोड़े, इनमें कौन सी संख्या जोड़े कि थ्री रेशियो फोर हो जाए। तो ऑप्शन में तो आपको दिया जाए कि चार ऑप्शन दिया गया है, चार ऑप्शन में से कौन सा जोड़ना है तो हो जाएगा, तो आप जोड़ करके ही देख लीजिए डायरेक्ट। तो यहाँ जो है तीन दिया जाता है, यहाँ मिस्टेक से तेरह थर्टी लिखा गया, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए आंसर सही हो जाएगा। तीन जोड़ के देखे तो हम थ्री रेशियो फोर हो जा रहा है, और सबको जोड़ के देखे नहीं हो रहा था, तो डायरेक्ट भी आप दिमाग लगा करके इसको बना सकते हैं, नहीं तो इसका कॉन्सेप्ट आपको दिया गया है, वहां आपको बता दिए कि थ्री अपन फाइव करते फिर क्या जोड़ते थे, एक्स जोड़ते और फिर क्या हो जाता बराबर में क्या लिखते थ्री रेशियो फोर लिखते, तब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके आंसर निकालते हैं। तो डायरेक्ट आपको बता दिए कि इसमें डायरेक्ट जोड़ करके देख लीजिए आंसर आपका तैयार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ए बी से चालीस प्रतिशत अधिक है, ए किससे अधिक है, बी से नहीं तो बी से अधिक है तो बी को मान लेते हैं सौ है, ये क्या है एक सौ चालीस है, चालीस प्रतिशत अधिक है तो क्या हो जाएगा बीस पंचा सौ हो जाएगा, बीस सत्तर एक सौ चालीस हो जाएगा, ये तो हो जाएगा सेवन रेशियो फाइव हो जाएगा। तो ये सेवन रेशियो फाइव एक तो हो गया आपको सेवन रेशियो फाइव हो गया, और दूसरा क्या हो गया आ, कहता बी सी से बीस प्रतिशत कम है तो बी है और सी है, सी से बीस प्रतिशत कम है, ये मान लीजिए सौ है, ये कितना हो जाएगा कम है तो अस्सी हो जाएगा, तो बीस चौके अस्सी हो गया, बीस सॉरी बीस पंचा सौ हो गया, बीस चौके अस्सी हो गया, यानी चार रेशियो फाइव हो गया। तो एक हो गया चार रेशियो फाइव हो गया, एक हो गया सात रेशियो पाँच हो गया। अब कह रहा है कि ए सी का रेशियो निकालिए, तो आपको पता है कि ए बी कितना आया, ए बी आपको आ गया, ए बी आ गया, ए रेशियो बी आ गया सात रेशियो पाँच आ गया, ठीक है। और बी सी कितना आ गया, बी सी, तो बी सी आ गया आपको चार रेशियो पाँच आ गया। तो आपको किसका निकालने का है, ए और सी का निकालने का है ना, तो शुरू ए वाला निकालने के लिए क्या करते हैं, शुरू वाला ले लेते हैं दोनों, तो ए वाला तो सात चौके कितना हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा, सी निकालने के लिए लास्ट वाला ले लेते हैं तो पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, तो अट्ठाईस रेशियो पच्चीस हो जाएगा। देखिए अट्ठाईस रेशियो पच्चीस दिया है डी ऑप्शन में, आंसर हो गया। कुछ करना ही नहीं, डायरेक्ट दिमाग लगाना है।
शॉर्टकट ट्रिक का उपयोग कर रहा है। और दो संख्या के अनुपात में, दो संख्या का अनुपात क्या एक रेशियो तीन में है, यदि इनका योगफल 240 है तो अंतर कितना होगा। देखिए दो संख्या का अनुपात तो दिले है आपको, अनुपात दिया हुआ है कि नहीं, इनका योगफल 240 है तो योगफल को नहीं हमको निकालना क्या, अंतर निकालना, तो डायरेक्ट हम क्या कर देंगे, तो रेशियो में अंतर कर देंगे। तीन में से एक गया तो कितना हो गया, दो हो गया, दो से डिवाइड कर दीजिए कितना, 240 में, तो 240 में दो से तो कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। आंसर क्या है आपका इसका 120 हो जाएगा। अगर कॉन्सेप्ट की बात कर दें तो कॉन्सेप्ट में क्या होगा, आपको पीछे में बता दिया गया है कॉन्सेप्ट वन रेशियो थ्री में है, यदि इनका योगफल 240 है तो वन रेशियो थ्री बराबर दो सौ चालीस है, तो दोनों का योगफल ना 240 है, तो तीन एक चार, तो चार से डिवाइड कर दीजिए तो साठ हो जाएगा। इसका मतलब यह साठ है और साठ दिया कितना है, ये 180 है। एक सौ अस्सी में से आप कहता अंतर निकालते, एक सौ अस्सी में से साठ चला जाएगा तो कितना होगा, 120 हो जाएगा। और इस प्रकार से इसका आंसर 120 होता है। इतना करने के बाद आता, हम डायरेक्ट क्या बताएं, अंतर कहा आते, दोनों का अंतर कर लीजिए, तीन में से एक गया दो और दो से डिवाइड कर दीजिए इसमें तो 120 हो जाएगा, आंसर निकल गया अपना। ठीक है, अंतर डायरेक्ट निकाल। नंबर के क्वेश्चन में दिया गया दो संख्याओं का अनुपात एक रेशियो तीन में है, यदि इनका योगफल 240 है तो इनका अंतर क्या होगा। क्वेश्चन में पूछा गया इनका अंतर क्या होगा, किसका अंतर, यानी दो संख्याओं का अंतर क्या होगा। तो अंतर आपको क्या होगा, योगफल दिया हुआ है, अंतर निकालना है, तो करना क्या है, अंतर क्या निकालेंगे, तो रेशियो का अंतर निकाल लेंगे। टोटल तो आपको पता है ना, योगफल मतलब टोटल पता है 240 है, ठीक है। तो क्या है, अंतर रेशियो का निकाल लीजिए, तीन में से एक गया कितना हुआ, दो हुआ, तो दो रेशियो कितना हो गया, दो रेशियो आपको 240 है, तो एक रेशियो कितना हो जाएगा, 240 बटा दो हो जाएगा, यानी 120 हो जाएगा, यानी आंसर कितना हो गया, 120 हो जाएगा। ये हो गया आपको डायरेक्ट मेथड, यानी 20 सेकंड से मैं जो आपको बताया था उसके अंतर्गत बनाने का तरीका हुआ। दूसरा क्या है कि अगर वन रेशियो थ्री है तो इसको हम कैसे बनाएंगे, इसको बनाने का तरीका ये है कि सबसे पहले वन रेशियो थ्री बराबर कितना दिया, वन रेशियो थ्री बराबर आपको दिया है, कहा कि इन दोनों रेशियो का योगफल कितना है, 240 है, ठीक है। तो 240 है तो दोनों को जोड़ दीजिए, तीन एक तीन एक चार हो जाएगा, चार से इसमें डिवाइड कर दीजिए साठ आ जाएगा। तो एक रेशियो साठ है तो एक रेशियो कितना हो गया, साठ हो गया, तो तीन रेशियो कितना होगा, 180 हो जाएगा। यानी पहली संख्या साठ हुआ, दूसरी संख्या 180 हुआ, तो 180 में से साठ को अंतर नकारा था निकालने के लिए, तो 180 में से साठ को निकाल दीजिए तो कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। तो दो संख्या का अंतर हो गया 120। तो इस तरह से निकालने में टाइम लगेगा, और जब हम आपको जैसे बताएं उससे निकालने, तीन में से एक गया दो, दो से में भाग दीजिए 240 में 120 तुरंत हो जाएगा, आंसर लगा के आगे बढ़ जाएंगे हम। तो ये आसान तरीका हुआ, ठीक है, फास्ट बनाने का तरीका हो गया। अब क्या है कि तेरह नंबर में क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में सबसे बड़ा अनुपात कौन सा है, सबसे बड़ा अनुपात कौन सा है।
नंबर के क्वेश्चंस में क्या दिया गया, सबसे बड़ा अनुपात कौन सा निम्नलिखित में से सबसे बड़ा अनुपात फाइंड करने का क्या तरीका है। अच्छा, RATIO को हम दो RATIO तीन को ऐसे भी लिख सकते हैं, दो बटा तीन, चार बटा सात भी लिख सकते हैं, पाँच बटा आठ भी लिख सकते हैं और एक बटा दो तो यहाँ दिया हुआ ही है। तो यहाँ हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। अब इसमें डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन से डिवाइड करिए तो जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा, इसमें तीन से दो में डिवाइड करिए, इसमें डिवाइड करिए सात से चार में डिवाइड करिए तो क्या हो जाएगा, सात पंच पैंतीस हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव के। उसके बाद आठ से भागा दीजिए किसमें, आठ से भागा दीजिए पाँच में, तो आठ छह का अड़तालीस, जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा। दो से भागा दीजिए एक में तो कितना, जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। अब हम आपसे पूछते हैं, इनमें बड़ा खोजना था ना आपको, सबसे बड़ा अनुपात कौन था, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, यह भी बिल्कुल नहीं होगा, तो बचा जीरो पॉइंट सिक्स वाला जीरो पॉइंट सिक्स में, इसमें एक अंक तक ना आए, डेसिमल के बाद एक अंक ना आए, इसमें दो दो अंक तक चले जाएंगे, तीन छह के अठारह हो गया, फिर आपको क्या हो जाएगा, आ, दो आएगा, तीन छह का अठारह, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स आएगा, लेकिन इसमें क्या होगा, आठ छह का अड़तालीस हुआ ना, अड़तालीस दो आएगा, उसके बाद क्या आ जाएगा, आठ दूना सोलह, यानी six point two, zero point six two हो जाएगा। इसलिए बड़ा कौन होगा, दो अनुपात तीन ही बड़ा होगा सबसे। तो इस तरह से आप आसान तरीके से निकाल सकते हैं इसको। चौदह नंबर का क्वेश्चन है, इकतीस सौ पचास को चार भाग में इस प्रकार बांटिए कि पहले भाग का आधा, दूसरे भाग का एक तिहाई और तीसरे भाग, तीसरे, तीसरे भाग का एक चौथाई एवं चौथे भाग का एक बट्टा बारह सभी समान है, तो तीसरे भाग और चौथे भाग का अंतर ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो बनाने वक्त ही आपका दिमाग जैसे क्वेश्चन आए तुरंत दिमाग में एक्टिव होना चाहिए कि इकतीस सौ पचास को तो बांटना है, चार बराबर भाग में बांटना है। तो चलिए पहले भाग का कहा आधा कहा, तो आधा कर दीजिए, पहले भाग का आधा यानी ए कर दीजिए, एक का ए का आधा कर दीजिए, मान लेते हैं वो ए है। दूसरे भाग का एक तिहाई कहा था बराबर में कहा, बराबर में ना सभी, तो दूसरे भाग का एक तिहाई करेंगे तो एक तिहाई का बी कर दिए। ठीक है, उसके बाद क्या कहा, तीसरे भाग का कहा एक चौथाई है, तो तीसरे भाग का चौथाई है तो एक बटा चार सी कर दिए, और चौथे भाग का कहा एक बटा बारह है, वो डी है मान लेते हैं। तो पहले क्या करेंगे, दो तीन चार बारह का लघुत्तम लेंगे तो बारह हो जाएगा, बारह हो जाएगा तो क्या होगा, दो से भागा दीजिए बारह में, एलसीएम कितना होगा, एलसीएम बराबर हो जाएगा आपका बारह, तो इस दो से भागा दीजिए बारह में तो छः हो जाएगा, तो सिक्स ए लिख लीजिए। तीन से भागा दीजिए यहाँ बारह में तो क्या हो जाएगा, तीन चौके बारह, तो चार बी हो जाएगा। चार से भागा दीजिए बारह में तो चार तिया बारह, यहाँ क्या हो जाएगा, तीन सी हो जाएगा, और बारह से बारह में भागा दीजिए तो एक हो जाएगा, तो यहाँ एक डी हो जाएगा। यानी आपको क्या सब निकल गया, छः छः six A four B three C और वन डी निकल गया। अब क्या करेंगे, यह जो निकला है six A four B three C और वन डी निकला, इसका भी एलसीएम ले लीजिए, क्योंकि जब तक RATIO में नहीं, इनके बाद का यह स्टेप है, इनके बाद का भी एक स्टेप है जिसका जब RATIO में कन्वर्ट होगा, तो छः चार तीन और एक, एक का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह ही हो जाएगा, और बारह से भागा दीजिएगा फिर से बारह में तो क्या हो जाएगा, इन छः चार तीन एक का एलसीएम कितना हो गया, बारह हो गया। तो छः दूना क्या हो जाएगा, बारह होगा, तो यहाँ दो हो जाएगा दो, उसके बाद चार से बारह में भाग दीजिए, अब रेशियो में कन्वर्ट होगा, दो से सॉरी चार से भागा दीजिए बारह में तो चार तिया बारह हो जाएगा, फिर तीन से बारह में भाग दीजिए रेशियो चार हो जाएगा, उसके बाद एक से बारह में भाग दीजिए तो क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, दो रेशियो तीन रेशियो चार रेशियो बारह हो जाएगा। यानी टोटल जब हम इनको कर लिए तो इसका क्या रेशियो आया हमको, तो दो रेशियो तीन रेशियो चार रेशियो बारह आ गया। कहा ये टोटल कितना है, इकतीस सौ पचास है, इतना रेशियो कितना है, इकतीस सौ पचास है, तो दो तीन पाँच चार नौ बारह नौ कितना हुआ, इक्कीस हुआ, इक्कीस से इसमें भागा दीजिए एक सौ पचास बार में कट जाएगा, ठीक है। अब कितना का तीसरा और चौथा भाग का अंतर कहता है ज्ञात करना, बारह में से चार ज्ञात कितना हुआ, आठ हुआ, तो एक सौ पचास को आठ से गुना कर दीजिए, एक सौ पचास गुना आठ कितना हुआ, यानी बारह सौ हो जाएगा, इसको गुना करिएगा तो ऑप्शन में देखिए बारह सौ है नहीं, यहाँ मिस्टेक हो गया, वन छूट गया, तो यहाँ क्या हो जाएगा बारह सौ, ऑप्शन क्या हो जाएगा सी हो जाएगा ये इसका आंसर, ठीक है। पंद्रह सौ एक सौ पचास नहीं होगा, पंद्रह सौ नहीं होगा, क्या होगा बारह सौ होगा, यहाँ वन मिस से छूट गया, यहाँ वन कर दे दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आसानी से बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, एक पेटी में एक दर्जन शीशे थे, पेटी के गिरने पर टूटे हुए तथा बिना टूटे हुए शीशे का अनुपात निम्न में से कौन सा है। ये ये ट्रिकी हिसाब है, ये थोड़ा आप कॉमन सेंस की का हिसाब से है। इसको कैसे बनाएंगे हिसाब को, इस हिसाब को बनाएंगे, जैसे पेटी में कितना है, एक दर्जन शीशे थे, बारह था, इसका मतलब बारह था उसमें। अच्छा, उसमें गिरे पेटी के गिरने पर टूटे हुए तथा बिना टूटे हुए तथा बिना टूटे हुए शीशे का अनुपात निम्न में से कौन सा हो सकता है। तो टोटल तो बारह है ना, तो आप बताइए दो एक क्या है, तीन है, तो दो एक तीन है, तीन चौके बारह होगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यदि इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए तक कि नहीं हो सकता है, तो दो एक तीन, तीन चौके बारह ये हो सकता है, या हो सकता है तीन एक चार, चार से बारह में भाग लग जाता है, यह भी हो सकता है तीन दो पाँच, पाँच से बारह में भाग नहीं लगता है, इसका मतलब यही नहीं हो सकता, सात पाँच बारह यह भी हो सकता है। तो ये तो कॉमन सेंस की बात है, ये तो अपना दिमाग अप्लाई कर दीजिए। इन दोनों को जोड़ करके क्या होना चाहिए, बारह हो जाना चाहिए। दो एक तीन हुआ, तीन से भागा लग गया बारह में, तो समझ जाइए तीन का मल्टीपल है बारह है तो है, तीन एक चार है, बी ऑप्शन नंबर बी है, बी क्या है चार है, चार का मल्टीपल बारह होता है, बारह होता है। उसके बाद तीन दो का मल्टीपल पाँच, तीन दो को ऐड करते हैं पाँच होता है, पाँच का मल्टीपल बारह नहीं होता, इसका मतलब सी आंसर क्या है, नहीं हो सकता है। सात पाँच बारह का भी होता है। समझ में आ गया? और पंद्रह का कैसे बनाएंगे, इस तरह के कॉमन सेंस लगा करके भी हम सेंस लगा करके भी बना सकते हैं। किसी समकोण त्रिभुज की समकोण बनाने वाली भुजाओं पांच रेशियो बारह के अनुपात में यदि त्रिभुज का क्षेत्रफल दो सौ सत्तर है तो वर्ग सेंटीमीटर तो कर्ण की लंबाई कितनी होगी। सीधा बात है, अगर आपको ट्रिपलेट लर्न है तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी, जल्दी से जल्दी इसका आंसर निकल जाएगा। देखिए पांच बारह तो आपको दे ले है, तो तीसरा क्या होगा, तेरह होगा। पांच बारह तेरह से समकोण त्रिभुज बनता है, तो अगर तेरह होगा तो हम आपसे पूछते हैं तो इसमें क्या कहता है, कर्ण की लंबाई, तो कर्ण क्या है आपका तेरह न होगा, सबसे बड़ी भुजा को कर्ण कहते हैं, तो तेरह का मल्टीपल खोजिए इसमें क्या है, क्या तेरह का मल्टीपल एक उनतालीस है ना, तेरह तिया उनचालीस होगा, इसका मतलब यही आंसर से होगा। बयालीस हो नहीं सकता, पैंतालीस हो नहीं सकता, इक्यावन हो नहीं सकता, इसलिए आंसर क्या हो गया, उनतालीस हो गया। लेकिन कॉन्सेप्ट तो बिल्कुल अलग है, कॉन्सेप्ट तो अलग तरीके से बनेगा। सबसे पहले आपको इसको मानना पड़ेगा। जैसे कॉन्सेप्ट आपको पीछे में बनाकर हम दे दिए हैं, पाँच रेशियो बारह है तो मानना पड़ेगा कि पाँच एक्स है, बारह एक्स है, फिर निकालना होगा उसको, क्या कहते हैं, रेशियो में निकालना होगा, पाँच बारह होगा तो तीसरा कर्ण निकलेगा, ये क्या वो हो जाए, तो फिर उसके बाद क्षेत्रफल निकालना, या तो ये, ये समकोण त्रिभुज है, ये मान लेते हैं आधार है, ये ऊंचाई है, एगो पाँच है एगो बारह है, तो क्या हो जाएगा क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एक बटा दो आधार गुना ऊंचाई करेंगे तो पाँच एक्स गुना बारह एक्स हो जाएगा, बराबर क्षेत्रफल दो सौ सत्तर दिया तो दो सौ सत्तर लिख देंगे, दो से काट दीजिए दो छह के बारह हो जाएगा, छः एक्स हो जाएगा, पाँच और छः को गुना करिएगा तीस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, पाँच छह के तीस, तीस एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा दो सौ सत्तर हो जाएगा, तो जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, तीन नवा सत्ताईस हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर नौ हो गया, इसका मतलब एक्स बराबर तीन हो जाएगा। और एक्स बराबर जब तीन हो गया तो क्या हो जाएगा, पाँच एक्स था ना तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा, बारह तिया बारह तिया छत्तीस हो जाएगा, तो इसका पंद्रह हो गया छत्तीस हो गया, पाँच बारह छत्तीस हो गया, तो तीसरा क्या हो जाएगा, तो पाँच पंद्रह छत्तीस है, तो इसमें तीन गुना किए जब पंद्रह छत्तीस का फिर क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, एच कर्ण स्क्वायर बराबर होता है रूट अंडर, रूट अंडर होता है लंब स्क्वायर जोड़ आधार, उसको पंद्रह का स्क्वायर और छत्तीस का स्क्वायर करके ऐड करके जो होगा उसका स्क्वायर रूट करके निकालेंगे तब निकलेगा आपको कितना निकलेगा, छत्तीस निकलेगा, तो सॉरी उनतालीस निकलेगा। तो इतना करने के बाद जब आप बनाइएगा तब तो इतना देर में कितना क्वेश्चन बन गया होगा कि इतने स्टूडेंट्स का, आप यहीं फंसे रहिएगा। तो इस क्वेश्चन के लिए यही ट्रिक है, पाँच बारह है तो तीसरा ट्रिपलेट क्या होगा, थर्टीन होगा, तो देख लीजिए था थर्टीन का मल्टी कर्ण ना पूछा है तो कर्ण का थर्टीन का स्क्वायर क्या होगा, थर्टीन थ्री जब थर्टी नाइन होता है, थर्टीन का मल्टीपल फोर्टी टू नहीं हो सकता, फोर्टी फाइव नहीं हो सकता, फिफ्टी वन नहीं हो सकता, इसलिए ये आंसर बिल्कुल नहीं होगा, आंसर ए ही होगा। ये ट्रिक है, ये तरीका है। सत्रह में दो संख्याओं का रेशियो दिया, तीन रेशियो चार में है, इनका लॉसवा चौरासी दिया है तो संख्या क्या होगा, तो लघु लॉसवा दिया है तो लॉसा दिया है ना, तो तीन चार संख्या दिया है ना, तो लॉसवा क्या होता है, अगर तीन और चार ओरिजिनल में रहता, तीन चौके बारह इसका लॉसवा होता, तो अगर मान लिया तीन या चार है तो तीन चार तीन चौके बारह, बारह का मल्टीपल नहीं ना ही हुआ चौरासी, तो बारह सत्ते चौरासी हो जाता है, बारह सत्ते चौरासी हो गया, यानी तीन रेशियो चार, यानी इन दोनों को गुना कर दीजिए, यहाँ गुना करके ना हम चौरासी लाना है तो यहाँ जोड़ करके नहीं, तीन चौके बारह, बारह से भागा दीजिए, बारह सत्ते चौरासी, अगर एक रेशियो सात है तो सात तिया इक्कीस हो जाएगा, सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या हो जाएगा, सात इक्कीस, और इनमें बड़ी संख्या क्या हो जाएगा, तो बड़ी संख्या क्या हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। तो बहुत सिंपल आंसर है, आसानी से बड़ी संख्या इक्कीस और अट्ठाईस आया था कि नहीं, तो आंसर क्या हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं हुआ होगा, मुझे विश्वास है, और आप आसानी से इसे समझ गए होंगे। तो मुझे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और मैं आपको कहूँगा कि जितने लोगों को शेयर कर सकें उतने बेस्ट रहेंगे, फैमिली में इतने अच्छे लोग, अधिक लोग आएंगे। और thank you, thank you for watching this video.
Peace.